राजस्थान विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी ने शनिवार को राजस्थान विधानसभा में आयोजित युवा संसद समारोह में भारत को विश्व का सबसे बड़ा और सफल लोकतंत्र बताते हुए कहा कि राष्ट्र को महान बनाने में हमारी समृद्ध संवैधानिक परंपराएँ, नियम और प्रक्रियाएँ महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। उन्होंने कहा कि भविष्य में इस महान लोकतंत्र को जीवित रखने में देश के युवाओं का अहम योगदान होगा। समारोह को संबोधित करते हुए देवनानी ने प्राचीन काल से भारत में लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अस्तित्व की बात की और कहा कि भारत के जन जन के मन में लोकतांत्रिक सिद्धांतों और व्यवस्थाओं के प्रति गहरी आस्था है। उन्होंने युवा संसद में उपस्थित युवाओं से आह्वान किया कि वे संसदीय व्यवस्थाओं में भागीदारी बनकर एक नई ऊर्जा का संचार करें। विधानसभा अध्यक्ष ने वर्तमान में असंसदीय घटनाओं पर चिंता जताते हुए कहा कि असहनशीलता इसका प्रमुख कारण है। उन्होंने युवाओं से सहनशीलता और शिक्षित बनकर वसुधैव कुटुम्बकम की भावना से राष्ट्र निर्माण के लिए कार्य करने की अपील की है। देवनानी ने कहा कि संविधान के आधार पर देश की विधायिका, न्यायपालिका और कार्यपालिका कार्य करती है, इसलिए युवाओं को संविधान में अपनी गहरी आस्था रखनी चाहिए। टीकाराम जूली नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि प्रदेश के विकास और कानूनों की क्रियान्वित का निर्धारण विधानसभा से ही होता है। उन्होंने विद्यार्थियों को सदन की कार्यप्रणाली को बारीकी से समझाने और सोशल मीडिया के सीमित उपयोग तथा फेक न्यूज के प्रति जागरूक रहने की सलाह दी है। विधायक और राष्ट्रमंडल संसदीय संघ की राजस्थान शाखा के अध्यक्ष संदीप शर्मा ने स्वागत और आभार ज्ञापित करते हुए कहा कि युवा संसद कार्यक्रमों से युवाओं को लोकतंत्र की स्वस्थ परंपराएँ और विधायिका के कामकाज को समझने का अवसर मिल रहा है। कार्यक्रम में 41 विद्यालयों के 181 विद्यार्थियों ने विधायक के रूप में सदन में बैठकर जनहित के प्रश्न पूछे और स्पीकर, मुख्यमंत्री, नेता प्रतिपक्ष और मंत्री की भूमिका निभाई। जयपुर के 20 और अन्य जिलों व राज्यों के 21 विद्यालयों ने इस कार्यक्रम में भाग लिया।
In spite of knowing the error in the functionality of these coaching centers, we do not say against anything. महोदया, भारतवर्ष में आजादी के पश्चात धर्म और शिक्षा के व्यवसायीकरण हो गया है। शिक्षा अगर दान देने की वस्तु है तो उसका व्यवसायीकरण क्यों? कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की अलग सेंटर्स में अलग फीस क्यों? The classes in these coaching centers have been divided on the basis of the students' intelligence level. Brilliant students have been taught by excellent faculties and receive concession in their fees, whereas the average students are taught by average faculties and have to pay higher fees. ऐसा भेदभाव क्यों? जब सब स्टूडेंट्स का एक ही लक्ष्य है तो उनमें भेदभाव क्यों करते हैं? Malpractices have occurred. IIT Kanpur में मीटिंग सात बजे से लेकर साढ़े सात बजे तक चली और उसके पश्चात ही ये घोषित किया कि आईआईटी का पेपर कैंसिल है।
मीटिंग पेपर लीक की वजह से हुई थी। पेपर लीक एक कोचिंग इंस्टीट्यूट के एक्स्ट्रा क्लास में लीक की गई थी। ऐसे कोचिंग इंस्टीट्यूट के वजह से हमारे दूसरे बच्चों का रैंक एंड स्कोर्स अफेक्ट होता है। Yet we don't speak against them. The coaching centers should be monitored by the government officials. The coaching centers teach only core subjects to them, whereas the students have to appear for other languages as well. Coachings को ये लगता है कि वो उन्हें एंट्रेंस टेस्ट के लिए तैयार कर रहे हैं, लेकिन उनकी ट्वेल्थ का क्या? उन्हें अपने सिलेबस में रीजनल लैंग्वेजेस भी ऐड करना चाहिए। The coaching centers have unplanned schedules with the students studying for 18 hours a day, 7 days a week with no time for leisure. Psychology के हिसाब से a student cannot study for 18 hours a day without going into depression, which can eventually lead him to suicide and feel lonely. Government को कोचिंग सेंटर्स के लिए एक टाइम टेबल शेड्यूल करना चाहिए। In January this year, the Union Ministry of Education issued strict guidelines that institutions cannot issue misleading government's advertisements about guaranteeing ranks and good marks. फिर भी भारत के हर एक गली में आपको एक ना एक कोचिंग के होर्डिंग जरूर दिखेंगे। इनमें कितनी सच्चाई है हमें क्या पता, हम तो वैसे भी अंधे की लाठी नहीं अंधे खुद बन चुके हैं। जय हिंद, थैंक यू.
Janta Darbar News में फिलहाल के लिए इतना ही।